Hello and welcome to MM Academy. मैं हूं shashank lakhera. ना अब तक जो है आपने सुन लिया कि उत्तर प्रदेश की एक वुमेन है, उसने अपने आप को न्यूयॉर्क में जो है मार लिया, सुसाइड कर लिया। देखो ये जो पूरा मुद्दा ये domestic violence का है और ये ट्विटर पे बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग हो रहा है, हैशटैग justiceformandeep. इस पे कई सारे ट्वीट्स आपको देखने को मिलेंगी। और देखो न्यूयॉर्क की पुलिस ने उसके हस्बैंड को जो है डिटेन किया है, उसके बाद जो है यहाँ पे सज़ा होगी। लेकिन देखो यहाँ पे उसकी दो बेटियाँ हैं और उसको उन बेटियों की वजह से, ऐसा बोला जाता है कि उन बेटियों की वजह से जो है उसको बहुत ज़्यादा यहाँ पे सुनना पड़ रहा था, क्योंकि उसका कोई भी बेटा नहीं था तो उसका हस्बैंड जो उसको अब्यूज़ करता था और बहुत सारी जो है बातें थी जिसकी वजह से वो आठ साल से जो है टॉलरेट कर रही थी। ठीक है, तो मेनली अगर आप देखोगे तो यहाँ पे domestic violence का मुद्दा निकल के आ रहा है। अब देखो इस पे आपको कई सारे ट्वीट्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो thirty year old women Mandeep Kaur, resident of New York, died by suicide on third August after repeated domestic abuse alleged by her husband Rajdorbir Singh Sandhu. और आठ साल से करीब जो है ये वायलेंस का सामना यहाँ पे कर रही थी। आप देख सकते हो ये इसका हस्बैंड है और ये इसकी वाइफ है जो अब इस दुनिया में नहीं है। और देखो justice for mandeep जो है आपको बहुत ज़्यादा यूट्यूब ट्विटर पे जो है ट्रेंडिंग देखने को मिलेगा। मतलब ऑल ओवर मीडिया जो है इसको कवर कर रहा है, चाहे वो कश्मीर टाइम्स का न्यूज़ आर्टिकल हो, चाहे वो इंडियन टाइम्स हो, इंडियन एक्सप्रेस, आपको हर एक न्यूज़ में एक ना एक आर्टिकल ज़रूर देखने को मिलेगा। ये टाइम्स ऑफ इंडिया का आर्टिकल है, Uttar Pradesh women in New York kill self. इसके अलावा ये इंडियन एक्सप्रेस ने भी इसको कवर किया हुआ है, domestic violence Sikh women dies by suicide in US in video blames abuse by husband for eight years. तो कंटिन्यूसली पिछले आठ सालों से इसको बहुत ज़्यादा परेशानियों का जो है सामना करना पड़ रहा था। कई बार जो है कोर्ट में यहाँ पे बात भी हुई, केस भी यहाँ पे फाइल किया गया, उसके हस्बैंड ने जो है यहाँ पे माफ़ी मांग ली तो वो छूट गया। लेकिन अब अगर आप देखोगे तो ये जो है सह नहीं पा रही थी, तो इस वजह से जो है इसने सुसाइड कर लिया। इस पे ये आप देख सकते हो वियॉन का भी आर्टिकल है, after eight years of domestic abuse Indian women kills herself in US after posting clip of ordeal. तो इसने देखो पहले तो यहाँ पे वीडियो पोस्ट किया, उसके बाद जो इसने फाइनली सुसाइड कर लिया। इसकी स्टेटमेंट भी मैं आपको बताऊंगा कि आखिर में इसने जो है वीडियो पे यहाँ पे क्या कहा कि मैं जो है कितनी ज़्यादा परेशान थी। और कहीं ना कहीं आप देखो ये इंटरनेशनली मुद्दा है, domestic violence का जो मुद्दा है ना वो इंटरनेशनली आपको जो है देखने को मिलेगा। तो इसके लीगल प्रोसीजर क्या है, अब न्यूयॉर्क की जो पुलिस है वो यहाँ पे क्या करेगी, वहाँ पे क्या कानून है, तो काफ़ी कुछ जो है इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्स कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, आपको डाउनलोड करना है, फिर आपको साइनअप करना है, आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो, Demo लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेस करना है, कोर्सेज में ज्वाइन करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा the M M academy dot in ये हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पर भी लॉग इन कर सकते हो। ना देखो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको समझना होगा कि एक आर्टिकल भी जो है यहाँ पे पब्लिश हुआ कि अमेरिका में अगर वायलेंस होता है, domestic violence होता है, तो मेनली यहाँ पे क्या प्रोसीजर है। तो देखो एक सर्वे के हिसाब से हर साठ सेकेंड में ट्वेंटी अमेरिकन जो है यहाँ पे हर्ट होते हैं। मतलब उनके जो स्पाउस हैं वो जो पार्टनर है वो सब उनको यहाँ पे हर्ट करते हैं, उनको परेशान करते हैं। और देखो कहीं ना कहीं इसमें किसी जाति किसी धर्म का इन्वॉल्वमेंट आपको देखने को नहीं मिलेगा। domestic violence तो इंटरनेशनली मुद्दा है, चाहे आप क्रिश्चियन हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, आपको domestic violence जो है फेस करना ही पड़ेगा। और ऐसे कई सारे केसेस जो है हम बिल्कुल यहाँ पे सुनते ही हैं। लेकिन देखो लीगली अगर आप देखोगे ना तो इसकी बहुत ही भयंकर सज़ा आपको अमेरिका में देखने को मिलेगी। इसको फांसी तो नहीं होगी, लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि इसको लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सज़ा होगी। इसको पूरी ज़िंदगी जो है अमेरिका के जेल में ही बितानी होगी और ये इंडिया जो है कभी नहीं आ पाएगा। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इसकी वाइफ ने ये भी चीज़ कही कि हम पहले न्यूजीलैंड में थे और न्यूजीलैंड से जो है इसको पहले डिपार्ट कर दिया गया क्योंकि इसकी जो है हरकतें बहुत ज़्यादा ख़राब थी। अब ये इंसान यहाँ पे करता क्या था, तो ये जो है ट्रक ड्राइवर था, ठीक है। और अगर आप अमेरिका में देखोगे तो कनाडा में इन जगहों पे जो ट्रक ड्राइवर्स होते हैं उनको बहुत अच्छे जो है डॉलर्स में पैसे मिलते हैं, घंटे के हिसाब से पैसे मिलते हैं, तो वो अच्छा खासा पैसा जो है वहाँ पे जनरेट कर लेते हैं। अब देखो मनदीप कौर करीब तीस साल की थी, इन्होंने हाल ही में एक वीडियो जो है शेयर किया और यहाँ पे इन्होंने ये कहा कि अब जो है मैं टॉलरेट बिल्कुल नहीं कर पा रही हूँ इस वायलेंस को। मेरे हस्बैंड जो हैं रंजूबीर सिंह संधू, तो ये जो है बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं, ये मुझे अब्यूज़ करते हैं। इसके अलावा कई बार जो है मुझे बहुत ज़्यादा परेशानियाँ हुई हैं। इनके घर वाले जो है पैसे भी मांगते हैं कि डाउरी और दो हमको लग्जरी कार चाहिए है, तो बहुत सारी चीज़ें जो है यहाँ पे करते हैं और इन सब चीज़ों को ये टॉलरेट नहीं कर पा रही है। दूसरी चीज़ यहाँ पे ये थी कि इसका कोई भी बेटा नहीं था, इसकी दो बेटी ही थी। तो कहीं ना कहीं आप देखो इसको जो है इस बात के लिए भी परेशान किया जाता था कि बेटियाँ तुम पैदा नहीं कर रही हो, तुम्हारे कोई बेटियाँ हैं, तुम्हारी बेटा कोई भी नहीं है। तो इस चीज़ की वजह से भी इसको बहुत कुछ जो है सुनना पड़ रहा था। आखिरकार फाइनली जो है इसने सुसाइड करने का डिसीजन लिया कि अब जो है मैं टॉलरेट नहीं कर पा रही हूँ। और इसने आखिरी में ये भी कहा कि मेरे बच्चों को क्या होगा ये मुझे नहीं पता। तो तीस साल की जो ओल्ड सिख वुमेन है ये सुसाइड से जो है मर चुकी है। न्यूयॉर्क में ये पूरा इंसिडेंट हुआ है तीन अगस्त को, ठीक है। और हस्बैंड जो है कंटिन्यूसली हमें domestic violence करता था, इसके पेरेंट्स से जो है यहाँ पे पैसे भी मांगे जाते थे, ठीक है। इसके अलावा जो लड़के के पेरेंट्स हैं वो भी यहाँ पे जो है इसको बहुत ज़्यादा जो है परेशान करते थे। अब देखो करीब पाँच मिनट का वीडियो जो है यहाँ पे इसने शेयर किया, जिसमें इसने ये कहा कि मैंने जो है फाइनली अब डिसाइड कर लिया है कि मैं अपनी लाइफ को जो है एंड करूँगी और मेरी कंडीशन जो है बहुत ज़्यादा ख़राब है। मैंने बहुत ज़्यादा कोशिश करी अपनी लाइफ को जो है संभालने की कि सब कुछ जो है सही हो जाए और मैं जो है यहाँ पे बिल्कुल भी टॉलरेट नहीं कर पा रही हूँ। रोज़ जो है मुझे यहाँ पे मारा जाता है, पीटा जाता है। आठ साल से मैं इन सब चीज़ों को यहाँ पे सह रही हूँ, लेकिन अब जिस तरीके का बिहेवियर जो है इनका होता जा रहा है, मैं जो है बिल्कुल अपनी लाइफ को एंड कर रही हूँ। तो इस बात को देते हुए मतलब आखिर में इस वीडियो में यहाँ पे ये कहा गया और फाइनली जो है इसने इसके बाद सुसाइड कर लिया।
इसके बाद जो बहुत सारे सोशल ग्रुप्स हैं वो यहाँ पे आगे आए, उन्होंने जो इस वीडियो को पोस्ट किया तो justice for mandeep जो है आज समय आपको ट्रेंडिंग देखने को मिलेगा। आप कई सारे न्यूज़ में आप देखोगे, ट्विटर पे आप जाओगे तो आपको जो है बिल्कुल यहाँ पे एक ना एक आर्टिकल जो है ज़रूर देखने को मिलेगा। अब देखो ये यहाँ पे ये भी कहती है कि भाई मेरे हस्बैंड का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर भी रहा है, कई सारे अफेयर्स रहे हैं कई सालों में। इसके अलावा ये जो है मुझे टॉर्चर, टॉर्चर भी यहाँ पे करते थे, ठीक है। इसके अलावा, अ, मेरे फादर ने जो है इनके खिलाफ यहाँ पे कंप्लेंट भी करी तो इनको जो है केस में यहाँ पे बुक कर दिया गया था। फिर उन्होंने जो है मुझसे माफ़ी मांगी कि अरे ऐसा कुछ भी नहीं होगा, मैं बहुत अच्छा इंसान हूँ। तो फाइनली जो है इन्होंने जो है इस लड़की ने जो है उसको माफ़ कर दिया और फिर से जो है यहाँ पे रहने लगी। तो देखो अब यहाँ पे ये निकल के आ रहा है कि भाई जो domestic violence है वो कहीं ना कहीं आप देखो तो ये बढ़ता हुआ मुद्दा आपको नज़र आएगा। दुनिया भर में इसके केसेस जो है राइज हो रहे हैं, हर सेकेंड कई कोई जो है यहाँ पे, अ, सुसाइड कर लेता है domestic violence की वजह से, कोई महिला यहाँ पे सुसाइड कर लेती है। तो कहीं ना कहीं बहुत सारे ताने जो है सुनने को मिलते हैं, ठीक है। कलर के ऊपर यहाँ पे सुनना पड़ता है, इसके अलावा कोई यहाँ पे काम नहीं कर रहा तो उसकी वजह से यहाँ पे सुनना पड़ता है, बच्चों की वजह से यहाँ पे सुनना पड़ता है। तो बहुत सारे domestic violence के जो रीजंस हैं वो आपको देखने को मिलेगा। इनफैक्ट देखो कहीं ना कहीं यहाँ पे अच्छे अच्छे जो पढ़े लिखे लोग हैं वो लोग तक यहाँ पे domestic violence करते हैं, जो अमेरिका न्यूयॉर्क में रह रहे हैं, इतनी अच्छी इतनी अच्छी सिटीज़ में रह रहे हैं, लेकिन वहाँ भी आपको domestic violence का मुद्दा जो है बिल्कुल देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं जो इंसान होता है ना, आदमी जो है वो होता ही है, वो आप कितना भी पढ़ ले कितना भी समझ ले, लेकिन वो जो है चीज़ों को नहीं समझ पाता। तो आखिरकार वो जो है उसकी आदत में ही होता है कि वो मारेगा पीटेगा, तो ऐसे इंसान से जो है दूरी होना बिल्कुल सही होता है। अब देखो अमेरिका का जो कानून है वो यहाँ पे ये कहता है कि अमेरिका में जब कांग्रेस रही तो 1994 पे यहाँ पे जो है violence act, violence against women act, जिसको वावा कहा जाता है, ये जो है पास किया गया। फिर इस एक्ट में 1996 में कुछ और एडिशंस जो है यहाँ पे कहे गए और यहाँ पे domestic violence को एक नेशनल क्राइम जो है रिकॉग्नाइज किया गया है। तो जो फेडरल लॉज हैं वो यहाँ पे हेल्प करते हैं कि भैया स्टेट्स और जो लोकल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है वो प्रॉपर तरीके से यहाँ पे वर्क करे और इस आरोपी को जो है यहाँ पे सजा दिलाए। अब देखो यहाँ पे होगा क्या कि इस इंसान के ऊपर जो है केस यहाँ पे दायर किया जाएगा, न्यूयॉर्क की पुलिस ने जो उसको अरेस्ट कर लिया है। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, उसको जो है यहाँ पे डिटेन किया गया, उसके बाद इसको जो है कोर्ट में यहाँ पे पेश किया जाएगा, सब सबूत जो है यहाँ पे रखे जाएंगे। और देखो सीसीटीवीज की जो फुटेज है वो भी यहाँ पे निकाली जा रही है और वो फुटेज से भी यहाँ पे पता चला कि जी हाँ बिल्कुल ये जो है, अ, बहुत ही मारता था, बहुत ही परेशान करता था। इसके अलावा कई सारे केसेस भी जो है इसके ऊपर दायर किए गए हैं, पुरानी भी यहाँ पे हिस्ट्री निकाली जा रही है। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इसके खिलाफ इंडिया में भी जो है एफ आई आर दर्ज करी गई है। जी हाँ देखो लीगल प्रोसीजर तो यहाँ पे ये कहता है इंडिया का भी कि अगर मान लो कोई इंडियन है, उससे यहाँ पे domestic violence हो रहा है, उस पर भलाई वो किसी और देश में हो रहा है, लेकिन उसके खिलाफ जो है इंडिया पे भी क्या होगा, एक एफआईआर जो है दर्ज करी जाएगी। अब आप बोले कि इसको क्या अमेरिका में डिटेन किया जाएगा, मतलब इसका जो केस है वो अमेरिका में चलेगा या इंडिया में चलेगा, तो वो चलेगा अमेरिका में। लेकिन हाँ अगर देखो ये इंडिया वापस आ भी जाता है, ठीक है, तो इंडिया में भी इसके ऊपर केस चल सकता है, लेकिन उसमें जो है सरकार का इंटरवेंशन होगा, जो केंद्र सरकार है उसकी मंजूरी की जो है ज़रूरत यहाँ पे पड़ेगी।
तो अब देखो यहाँ पे होगा क्या आगे, ये तो आपको भी पता है कि इसको जो है लाइफ इम्प्रिजनमेंट की बिल्कुल यहाँ पे सज़ा होगी। पूरे सबूत जो है वो इसके अगेंस्ट में ही आपको देखने को मिलेंगे। सीसीटीवी की फुटेज जो है बिल्कुल यहाँ पे सामने है और पुराने केसेस भी जो है इसके ऊपर है, तो इसको माफ़ी तो कहीं से मिलेगी नहीं, ठीक है। तो एट लास्ट जो है बिल्कुल इसको जो है यहाँ पे सज़ा होगी और सज़ा जो है बिल्कुल यहाँ पे होनी चाहिए। और कहीं ना कहीं जो है ये domestic violence का जो मुद्दा है ना, ये दुनिया भर में आपको जो है काफ़ी बढ़ता हुआ नज़र आएगा। ये किसी एक घर की बात नहीं है, हर एक घर में आपको जो है domestic violence का इशू जो है बिल्कुल देखने को मिलेगा ही। तो एट लास्ट I hope कि आपको जो इस वीडियो में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन जो है बिल्कुल लिखिएगा। इसी के साथ ये इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। और वीडियो को जो है शेयर भी कर देना ताकि लोगों को यहाँ पे पता चले कि हमको जो है जस्टिस दिलाना है इस लेडी को।